So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC लिमिटेड की। सो ITC लिमिटेड में अगर हम देखें तो हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन गिरावट देखने को मिली है। तो आगे इस शेयर में क्या मोमेंटम आएगा वो हम देखने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। और साथ ही अगर आप एक ट्रेडिंग सीखना चाहते हो, प्राइस एक्शन सीखना चाहते हो, एकदम बिगिनर लेवल से, लेवल्स क्या होते हैं, पैटर्न्स क्या होते हैं वो आपको नहीं पता है, तो आप हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी हमारे सेकंड चैनल की, वहाँ पर जाके क्लिक करना, आपको काफ़ी कुछ चीज़ें पता चलने वाली है, तो जाकर चेकआउट कर लेना। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ITC लिमिटेड की। तो यहाँ पर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को सब ज्वाइन कर सकते हो, लिंक नीचे ही आपको मिल जाएगा। तो ITC लिमिटेड में हम देखेंगे कि ITC अपना अपकमिंग बोनस हमें कब दे सकता है, आने वाले टाइम में ITC में हमें बोनस कब मिलेगा, वो चीज़ यहाँ पर हम देखेंगे। साथ ही मोतीलाल ओसवाल जो है, तो मोतीलाल ओसवाल ने भी यहाँ पर एक बड़ी, अगर देखें तो बड़ी अपडेट दी है, उसे भी हम देखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देना। तो ITC लिमिटेड अगर आप देखो तो स्टॉक में एक गिरावट यहाँ पर नज़र आई है। 442.50 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो शेयर में यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिल जाती है। पाँच रुपये तक की गिरावट हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन स्टॉक में यहाँ पर नज़र आई है। और वही अगर देखें तो लेवल्स को देखकर ऐसा लगता है कि स्टॉक में एक बियरिश मोमेंटम आ सकता है, तो उन पॉइंट्स को भी हम चेक करने वाले हैं। यहाँ पर पिछले पाँच दिन में अगर हम देखें तो स्टॉक ने पिछले कुछ टाइम से अच्छी बढ़त बताई, पर यहाँ पर अगर देखें 20 सितंबर के बाद स्टॉक में जो गिरावट है वो कंटिन्यू हमें देखने को मिलती है। ओवरऑल जो स्टॉक है वो ग्यारह रुपये से भी ज़्यादा गिर चुका है 20 तारीख से 22 तारीख के अराउंड तक। पर वही अगर हम देखें तो स्टॉक में पिछले टाइम भी बढ़त भी थी। यहाँ पर एक महीने में आप देखो फ्लक्चुएशंस हैं, स्टॉक में हमें पहले गिरावट नजर रही थी, बट 4 सितंबर से अगर मैं बात कर लूँ, 4 सितंबर से 13 सितंबर तक की, तो यहाँ पर स्टॉक सोलह रुपये तक की बढ़त बता चुका था, बट उसके बाद स्टॉक में अगेन एक फॉल देखने को मिल जाता है। बट छः महीने में स्टिल यहाँ पर स्टॉक पॉजिटिव रिटर्न्स के साथ ही नजर आएगा। वही बात कर ले तो यहाँ पर जो कंपनी है, जो ITC है, उसमें जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं उसमें आप देख सकते हो जो 57% लोग हैं वो यहाँ पर स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं। बिल्कुल 57% लोगों की ओर से शेयर में बाय करने के लिए कहा जा रहा है। वही 29% लोगों की ओर से स्टॉक में सेल करने के लिए भी कहा जा रहा है और 14% लोग हैं जो स्टॉक में होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो शेयर में यहाँ पर 71% लोग पॉजिटिव आपको नजर आएंगे, बाकी लोग नेगेटिव हैं। तो यहाँ पर नेगेटिव लोग यहाँ पर इतने ज़्यादा क्यों हैं, अगर हर हर दिन के कंपैरिजन में देखें तो वो भी मैं आगे बताऊंगा। तो यहाँ पर अगर देखें तो मोतीलाल ओसवाल ने एक टारगेट दिया था। टारगेट की अगर बात कर ले तो five hundred and thirty thirty five rupees के अराउंड ये शेयर जा सकता है।
तो इसका आंसर है यस, हाँ बिल्कुल ये स्टॉक जा सकता है, बट इसे कुछ लेवल पे सपोर्ट लेना होगा तभी ये शेयर आगे बढ़ सकता है। इस पॉइंट का भी आपको ध्यान रखना है। बट जो बड़े फर्म्स है, मोतीलाल ओसवाल जैसे बड़े फर्म्स है, शुरू से ही यहाँ पर इसमें पॉजिटिव रहे हैं और इनके जो प्रीवियस टारगेट रहे जैसे 470, 400 एंड 500 तक के, तो टारगेट यहाँ पर इजी अचीव होते हुए हमें नजर आए हैं। तो एग्जैक्टली आगे ए five hundred and thirty five rupees का लेवल भी अचीव कर देगा। अब बात कर ले ITC के बोनस की, क्या हमें ITC में बोनस मिलेगा इस साल, क्या हमें बोनस मिल सकता है या फिर नेक्स्ट ईयर 2024 में क्या हमें बोनस मिल सकता है? तो इसका आंसर हाँ बिल्कुल मिल सकता है, बस आपको कुछ पॉइंट्स का ध्यान रखना होगा। यहाँ पर अगर देखिए तो 2005 में इसने लास्ट बोनस दिया था, अगर सॉरी अगर देखें पहले बोनस दिया था वन एस टू टू का। वही अगर देखें उसके पाँच साल बाद 2010 में ITC ने वन एस टू वन का बोनस दिया। फिर अगर देखें तो पाँच से छः साल बाद इसने 2016 में बोनस दिया वन एस टू टू का। और यहाँ पर अगर देखिए सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, यहाँ पर कोई भी बोनस का अनाउंसमेंट नहीं हुआ। बीच के कोविड के ईयर अगर हम छोड़ दें, दो साल अगर छोड़ दें, तो भी यहाँ पर पाँच साल हो जाते हैं, तो भी यहाँ पर बोनस का कोई अनाउंसमेंट नहीं है। बट वही अगर देखें तो शेयर का जो प्राइस है वो भी अच्छा है, तो इस चीज़ को देखते हुए हम पूरी उम्मीद इसमें कर सकते हैं कि हाँ हमें बोनस मिलेगा। तो यहाँ पर हमें पूरी उम्मीद है कि बोनस यहाँ पर मिल सकता है बिल्कुल। और यहाँ पर SHARE PRICE भी काफ़ी हद तक बढ़ चुका है, इस चीज़ का भी आप ध्यान रख सकते हो। और वही अगर देखें तो पहले भी ये शेयर बोनस दे चुका है, जब ये हाई लेवल पे था, अपने पीक पे था, तब ये बोनस दे चुका है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बढ़ते आगे, यहाँ पर लेवल्स इंपॉर्टेंट है, तो लेवल्स को भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर ITC में अगर हम देखें तो पहले हम देख लेते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर, सॉरी पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर हम आ जाते हैं। हाँ, तो बिल्कुल पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर शेयर में क्या नज़र आता है, तो यहाँ पर अगर देखें तो हमने प्रीवियस जो लेवल्स डिस्कस किए थे उन लेवल्स में 21 तारीख की मैं बात कर लूँ तो 21 तारीख के दिन उससे पहले भी अगर देखें तो इस पॉइंट से रिजेक्शन हमें मिला था। एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट है, यहाँ से हमें कई बार इसमें रिजेक्शन मिले हैं, तो इस पॉइंट से रिजेक्शन मिला था और 21 तारीख को यही से जो फॉल है वो कंटिन्यू हुआ। और साथ ही अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर स्टॉक में अगर आप देखोगे एक इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन थी जहाँ पर ये सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा था। इस ट्रेड लाइन का ब्रेकडाउन भी हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। ब्रेकडाउन यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक डाउन साइड की ओर आता है, फिर अप साइड की ओर सस्टेन करने गया और फिर डाउन साइड की ओर शेयर आया।
और वही अगर देखें तो 22 तारीख की भी अगर मैं बात कर लूँ तो एग्जैक्टली इसी पॉइंट से स्टॉक में गिरावट आई, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और वही अगर हम देखें तो यहाँ पर इस रेंज का भी ये ब्रेकडाउन दे रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक छोटा सा एक head and shoulder type pattern बन रहा है जो बिल्कुल सही जगह पे बना हुआ है। तो इस head and shoulder type pattern का भी यहाँ पर हो गया है ब्रेकडाउन। इस ब्रेकडाउन के बाद ये सस्टेन कर चुका है, तो यहाँ से भी एक फॉल कंटिन्यू हो सकता है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो ये कुछ नेगेटिव चीज़ें हैं जो आपको समझनी होगी। और वही हम बड़े टाइम फ्रेम पर डिस्कस करें तो ये लेवल्स आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर मैं आपको डिस्कस हमको डिस्कस कर लेते हैं। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो ये जो शेयर है एक अच्छा सपोर्ट ये ले रहा था, ये जो पॉइंट है ये यहाँ पर अगर हम देखें तो एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एक अच्छे सपोर्ट यहाँ से इसने लिए है, इस सपोर्ट के साथ ये स्टॉक ऊपर गया, फिर डाउन साइड की ओर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर डाउन साइड की ओर सपोर्ट, फिर ऊपर गया। तो यहाँ पर भी अगर आप देखो तो एक इसने head and shoulder type pattern बनाया और वही अगर हम देखें तो स्टॉक में ब्रेकडाउन आया, ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक सीधा डाउन ट्रेंड में यहाँ पर जा रहा है। तो इस पॉइंट का आप ध्यान रख सकते हो। तो यहाँ पर गिरावट कब तक आएगी, कहाँ तक ये जा सकता है, तो इस रेंज का भी आपको ध्यान रखना है। हो सकता है इस रेंज पे ये सपोर्ट ले लें। तो यहाँ पर वन आवर के टाइम फ्रेम पर ही हम देखें तो आप खुद यहाँ पर देख लो, स्टॉक में पहले इस लेवल से सपोर्ट मिले, ऊपर से रिजेक्शन है, रिजेक्शन है, फिर सपोर्ट है, फिर रिजेक्शन, फिर रिजेक्शन। तो यहाँ पर अगर देखें तो इन पर्टिकुलर लेवल से कई बार अपसाइड डाउन मोमेंटम इसने बताया है। और अभी अगर देखें तो ये कल के मंडे के दिन भी अगर डाउन जाता है तो ये इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेगा, जहाँ पर ये पहले भी सपोर्ट ले चुका है। यही नहीं, आप देखें तो थोड़ा हम तो ऊपर से अगर देखा जाए तो शेयर में यहाँ पर एक बड़ी गिरावट पहले भी हमें देखने को मिली थी। इस पॉइंट से अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें बड़ी गिरावटें देखने को मिली। एक मिनट गाइस, यहाँ पर ये वाला जो लेवल है, इस लेवल से पहले भी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली और एग्जैक्टली आज भी हमें वही चीज़ें देखने को मिल रही है। और शेयर में हम पहले भी बता चुके थे कि इस पॉइंट से रिजेक्शन है, तो यहाँ से हाईली चांसेस है कि रिजेक्शन आएगा। प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे तो बिल्कुल आपको पता होगा। और नीचे से सपोर्ट है, जहाँ पर ये सपोर्ट पहले भी ले चुका है, उन लेवल्स पे सपोर्ट भी ले रहा है। तो देखना होगा इस रेंज के अंदर जब तक है तब तक यहाँ पर कोई भी बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो प्लीज़ यहाँ पर थोड़ा इस स्टॉक से आपको दूर रहना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो इस रेंज को अगर ये अपसाइड की ओर ब्रेक करता है तो पॉजिटिव रहना, डाउन साइड की ओर ब्रेक करता है तो एक फॉल कंफर्म है। तो यहाँ पर I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और कोई भी शेयर में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस ज़रूर कर लेना। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, हम आप हमारे सेकंड चैनल चार्ट वाला को सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अगर आपको चार्ट पैटर्न सीखने हैं तो। तो बिल्कुल thank.